Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, जिस वक्त भी आप ये वीडियो देख रहे हो। जैसा कि आपने वीडियो के थंबनेल में या वीडियो के टाइटल में देखा कि आज हम बात करेंगे Squeaks, एक indian social media platform के बारे में, जो आज से ठीक 106 या 107 दिन के बाद 15 अगस्त को लॉन्च होने वाला है। मैं ये वीडियो 29 अप्रैल को बना रहा हूँ, तो इस हिसाब से 106 या 107 दिन आ रहे हैं, आप एडजस्ट कर लीजिए उसमें। ये इंडिया का एक नया स्टार्टअप है जो आपको बहुत सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करने वाला है, जिसके बारे में मैं वीडियो में आगे थोड़ी देर में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। आज के टाइम में डेटा बहुत ही इम्पोर्टेंट है, चाहे वो मेरा डेटा हो या आपका डेटा हो, हम सब का डेटा। तो क्यों ना इस डेटा को हमारे देश में एक बहुत ही सेफ और सुरक्षित तरीके से रखा जाए। आपको पता है कि गवर्नमेंट ने मेक इन इंडिया जो स्टार्ट किया है वो क्यों किया है, उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है कि हमारी जीडीपी की ग्रोथ हो, हमारे देश में जॉब्स बढ़े, अपॉर्चुनिटीज़ बढ़े और अनएम्प्लॉयमेंट कम हो, हमारा ट्रेड डेफिसिट कम हो। उसके लिए मेक इन इंडिया करना है और हमारे देश में जितना ज़्यादा हो सके उतना फॉरेन रिजर्व्स बढ़े। क्या आपको पता है चाइना ने YouTube, WhatsApp, Google, Amazon, Twitter इन सबको ब्लॉक या बैन क्यों किया हुआ है? अगर नहीं पता तो ये मैं 2 मिनट या 3 मिनट की एक वीडियो क्लिप दिखा रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिए पहले। उसके बाद मैं आपको Squeaks के सारे बेस्ट Features के बारे में बताने जा रहा हूँ, तो ये वीडियो एक बार पहले देख लीजिए।
है। इन बैन्स के पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी है कि फेसबुक, गूगल और यूट्यूब जैसी बड़ी कंपनीज यूएस बेस्ड हैं और चाइनीज गवर्नमेंट ये नहीं चाहती कि उसके लोगों का डेटा यूएस गवर्नमेंट के हाथ में रहे। चाइनीज गवर्नमेंट ने पहला बैन 15 अक्टूबर 2007 को लगाया था और ये बैन 22 मार्च 2008 तक चला। इसके बाद सेकेंड बैन 24 मार्च 2009 को स्टार्ट हुआ और आज तक यूट्यूब चाइना में बैंड है।
ओके फ्रेंड्स, तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत ना भूलिए और वीडियो को जितना हो सके एक सच्चे भारत प्रेमी और एक भारतीय के नाते इस वीडियो को जितना हो सके शेयर ज़रूर कीजिए। और आगे आपको ऐसी ही Squeaks के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन आएगी, लेटेस्ट अपडेट आपको मिलेगी। और मैं बहुत सारी वर्ल्ड की बेस्ट सेलर बुक्स के बारे में बताता रहता हूँ पार्ट्स के ज़रिए, जो वीडियोस के ज़रिए आप आसानी से फ्री में इंफॉर्मेशन ले सकते हो। तो उसके लिए भी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
तो अब बात करते हैं Squeaks के Features के बारे में, जो आपको बहुत सारी तरह की कितने सारे प्लेटफॉर्म, कितनी सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने वाला है। सबसे पहले इस पे आप व्हाट्सएप मैसेंजर्स और गूगल्स के जितने भी मैसेंजर ऐप्स है, इसी तरह से 1-to-1 और 1-to-many message कर सकते हो। Skype, Google Duo, WhatsApp calling की जैसे ही 1-to-1 voice call और वीडियो कॉल भी कर सकते हो और 1-to-many voice call और वीडियो कॉल कर सकते हो आपके म्यूचुअल फॉलोअर्स के साथ। आप बिल्कुल फेसबुक की तरह Squeaks ग्रुप्स और Squeaks पेजेस बना सकते हो, जिसमें पब्लिक ग्रुप्स भी अवेलेबल होंगे और प्राइवेट ग्रुप्स भी अवेलेबल होंगे। पर्सनल ब्रांड्स के लिए भी आप ग्रुप बना सकते हो। आप in shorts, Times of India, Economic Times की तरह ही सिर्फ इसी के अंदर दुनिया की जितनी भी न्यूज़ है उन सब की हाईलाइट देख सकते हो। इसके बाद है Squeaks लॉन्च पैड। यहाँ पे हम अपना बिजनेस क्रिएट कर सकते हैं, हम एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, जैसे गूगल एडवर्ड्स एडवर्टाइजमेंट का फैसिलिटी देता है, फेसबुक एड्स का फैसिलिटी दे रहा है, उसी तरह। उसके बाद है आप गूगल मैप्स, गूगल शॉप और ईबे की तरह जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उसी तरह आप यहाँ पे Squeaks शॉप्स का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे यूज़र अपना खुद का ऑनलाइन स्टोर क्रिएट कर सकता है और कोई भी फिजिकल या डिजिटल प्रोडक्ट सेल कर सकता है। Squeaks थीम्स की हेल्प से आप अपने हिसाब से अपने Features को कस्टमाइज़ कर सकते हो। और हाँ, ये जो फीचर है Squeaks डब्स, यहाँ पे सेम टिकटॉक की तरह आप स्मॉल वीडियोस में आपका जो भी टैलेंट है वो शो कर सकते हो। बिल्कुल टिकटॉक की तरह हर प्रकार के साउंड्स और म्यूज़िक आपको इसमें मिल जाएंगे। Squeaks ऑडियो और वीडियो चैनल के जरिए आप सेम टू सेम यूट्यूब की तरह ही आपका कोई भी कंटेंट हो, आप जिसमें भी आप माहिर हो उसके रिलेटेड वीडियो बना के Squeaks ऑडियो और वीडियो चैनल पे अपलोड कर सकते हो। और भी बहुत सारे Features हैं जो आने वाले हैं, जिसमें आप ऑनलाइन क्लासरूम अटेंड कर सकते हो, आप ऑनलाइन कोचिंग ले सकते हो और साथ साथ स्टूडेंट्स अपने नोट्स को शेयर कर सकता है और पढ़ सकता है अपने क्लासमेट्स के साथ।
तो इतने सारे Features आपको Squeaks में मिल जाएंगे, जो कि एक India का सोशल मीडिया platform है। और मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि इसको ज़रूर यूज़ करिए। 15 अगस्त को ये रिलीज़ होगा। इस पे वीडियो अपलोड करने के बाद YouTube जैसे पेमेंट करता है, एड्स का रेवेन्यू मिलता है, उसका रेवेन्यू आपको किस तरह से मिलेगा उसका इन्फॉर्मेशन जैसे ही आगे आएगा मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you so much. आप वीडियो पर बने रहे उसके लिए। Bye bye, take care.